हेलो फैमली स्वागत आप लोग हमारी चैनल को और मांगा पे आज हम लोग एक न्यू स्रीज स्टार्ट करने बाले जिसका नाम है दर लौस्ट माई लौस्ट वाइफ तो अगर आप लोग के इस स्रीज एप्सोर्ड अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल जाता हैो ऌस्विणियों से उपर की तरफ जा रहा होता है लें तब भूल गई और देखता है इसका पोस्चर तो देखो इसका ट्रेस तो देखो इसके सोड तो देखो एकदम रियल कितरा लगा रहा है इसका सेंडल देखो मुझे लगता है यह अपने रोल में काफिजर डिटिकेटेड थी इसलिए इतना अच्छा से तयार हो के आई साथ हूँ वो पना चावी उठा के वापस अपने रूम के अंदर जाने लगता लेकिन तभी वो लड़की उसको रोकते हैं बोलती कि रूख जो बोलता है कि यह मेरा घर है मैं यहां पर जा सकता हूं साथ ही वो मनी मन सोच रहता है कि क्या मैं इतना जादा बुरा दिखता हूं कि मैंने इतना दूर भाग के मुझे बात कर रही है लेकिन फिर वो उस लड़की की दरब देखता है नहीं मैंने इसको रहा है नहीं इसके पास एक स्वार्ड और यह मेरे उपर अटाक करने के लिए मतलब यह लड़की मुझे रहा रही है साथी वो अपने दरवाजा खोलता है इसके बाद दोनों बैटके साथ में खाना खाते और पीतेацम का फूस होता है यृनानी के बाद सौर लेने के बाद काफ जय्यादा रीफ्रेसिंग फील होता है और सेफ ज़्यादा रिफ्रेसिंग फिल होता है जब आपके पास को को ठंडा को साथ ही बोलता है कि चलो आज का काम तो पूरा हो गया आज का फिलता बारीस भी हो रही है और वहां पे दिखाते है फानली रात हो जाता है वो लड़का फिर से एक छतरी उठाता है चात नेरी बाद ध्यान से सुन sincere रहा रात फोनेवाली बारीस वह हो रुपने कर नाहीं ले रही है तो अगर तुमारा घर ज्यादा दूर क्ले की यहाँ से से पड्र करते की यह बहुत ज़्यादा है वो बोलता है कि क्या क्यों अब मैं इसको कैसे आंसर दो कैसे यह जआבה बोलता है कि तुम मुझे ली फैंग बुला सकते हैं मतलब उस लड़के का नाम ली फैंग होता है अब बोलता है कि क्या तुम्हें अमरेला चाहिए अगर नहीं चाहिए तो मैं इसको यहां से दूर रख रहा मतलब कि वापस से अंदर जा रहा हूं लेकिन उलड़की उसको ग के इता हूं भी हो दिखा जागल में जारहाएं उसके को बोला लेता हूं नेक्के वो किया करता है साथि वहां पे। अंदर आना चाहिए था तुम आसके वह आपस से टीवी की तरफ देखती है, वहां पे टीवी में एड़ाइजमेंट चल रहा होता है, तब युद्ध का आप ज़्यादा सोग हो जाती है, क्योंकि जो लड़की होती है, उसने अपने स्वार से उस टीवी के उपर अटैक कर दिया होता है, LCD के उपर अटैक करके उ LCD को तोड़ देती है, लीफेंग काफी सौक के साथ उधर की तरफ देख रहा था है, उसके फोन पर उसके जो अंकल होती, सेक्योरी गार, वो बोलता है कि लीफेंग, लीफेंग क्या, मैंने एक बहुत जोड़दार आवास सुने क्या, वहां पे कोई मसला है, वहां पे बात ध्यान से सुनो, वह से कुछ पुछने वाला होता, लेगिन तब तर लड़की उसे पुछते कि आखिरियत जो लोग थे, यहां पे अचानक से कैसे आ गए, और वैसे तुम किसे बात कर रहे था थोड़े देर, पहले वह काफी गुसे के साथ उसके तरफ देख रहे होत इसका सेंडल और क्लॉथ दिखने के बाद मुझे लगता है कि इसके पास पैसे भी नहीं होंगर मुझे मेरा टीवी दुबारा नहीं मिलने वाला, वो अपने दोना हाथ उपर करके बोलता है कि मैं तुमसे एक बात कहने चाहता हूं, पहले क्या तुम अपनी स्वाड को नी नाम जी हैंग, अचाए ये सॉल्ट गैंग इसके बारे में तुम बात करें, क्या ये बहुत जादा बड़ा गैंग, बोलती ही सॉल्ट गैंग, गुसू, क्या तुमने उसके बारे में कभी नहीं सुना, बोलता है कि मैंने नहीं सुना पर क्या इसके बारे में जानना जरू सकते, कि मैं वापस घर जाना चाहते हैं, मुझे वापस इसा अल्ट गेंग में जाना है, लिफंग उससे कहता है कि यह बीवेंग रोड है, जोकि जीैंगंचिंग सिटी में बिलोग करता है, कि जुएंगंचिंग को चांती हो लेकिन वो कुछ नहीं करती है अपना सर नाम हिलाती हो लड़का बोलता है कि यह तो बिल्कुल impossible है तुम कोई ancient person लग रही है अब मैं तुमसे क्या पूछूँ तुमारा emperor कौन था क्या तुम अपने emperor का ना मुझे बता सकती हो बोलती कि mystery emperor के पार हम तुमوسे पूछ रहे हो बोलता है हां हां तुमारा ये mystery और emperor कोन है बोलती हां है सबक 확 एक ट्या यांग नियूंग क सबसक्ता करते हैं कि तुम ये ट्यांग है प्र लिटीन बोलेता सथ लूनग जानती है कि लुक्त सबक्तिस ये लड़की जानती है बोलता है कि बोलती है का है बोलता है कि अच्छा मुझे लगता कि वह ब्रस में गेम है जिसके अंदर एक लीप आये नाम का करक्टर होता है साथ ही लीफ एंग को यह बिस्वाश वाजाता है कि यह फर्स्ट में बलब कि जो जी यह वह सच में 16 अगया तब सबसे पहले पीछे और पीछे जा tadi शीष जाता कि तुम्हें को देखना और बॉलती कि को सरुष रवेंट है जो कि तुम्हारा खान लिका है बोलता है को सर्वेट ने बस एक खाना पर ठांक्यू तुमने मुसे पूछा उसके लिए साथ ही वो अपने खाना लेकर वापस से जाकर बैठके खाना इस्टार्ट कर देता है और बोलती है तो लड़की उसे पूछती है कि तुमने बाल इतने छोटे क्यों करा रखे क्या तुम्हें जेल की सजा हुई थी क्य बोलता है एक घंटा पहले एक घंटा पहले बारी जो इस्टार्ट हुआ था और यह बंदी अचानक से कहीं से आ गए अलब यह लड़की बोलती है अच्छा हुआ कि इस लड़की ने भी तक किसी को मारा नहीं जिससाब से अपना स्वाट चलाती है अगर इसका किसी और बं तो में इसके बार कैसे कहुंग हो तुम कैसकते हो उस बंदी का यहीं काम है कि वो सारे घर हूंद में भाना पहुंचाता है साथी वो उसको देख वर् labor को देख रही होती तो उससे पूछता है क्या तुम इसका कहना चाहती हो यह मुझे लगता है कि तुम काफ ज़िदा भ मुझे फसाना चाहते हैं क्या तुमने अपने खाने में जिसके मतले से तुम मुझे मार सक उपन मैं तुम्हारे जाल में फशने वाली नहीं हो। तुम सुरू से मुझे कुछ खिलाने और पिलाने की फिर लगे हुए। मुझे लगता है कि तुम किसी तरह की जासूस हो। लड़का बोलता है कि तुमने सच में इसको इरा दिया यह पोईजनस नहीं था मैंने तुमने कहा था नहीं यह एक ड्रिंक है हम लोग इसको पीछ सते पर तुमने ऐसा क्यों किया लेकिन लड़के कावे गुसे कसा दूसके आपर चड़के खड़ी हो जाते हैं और उपने पसंद आता है तो प्लिस वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर पहले बार आएके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को अल पर सेट कर देना और यह वीडियो यह सीरीज कहसा लगा यह मुझे कमेंड बें बता देना तो मिलते नेक्स वीडियो के साब तर त प्रेट लग